हेलो प्यारे बच्चों, मैं Sushil Kumar आपके साथ फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो में नए चैप्टर के साथ। आज पढ़ने जा रहे हैं हम growing up lesson number three. Today we will discuss about the different stages of the age. आज हम एज की डिफरेंट स्टेजेस के बारे में पढ़ेंगे। यानी एज होता है उम्र, जो उम्र होती है उसकी अलग-अलग अवस्थाएं होती हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। किन किन अवस्थाओं से एक व्यक्ति गुजरता है, एक आदमी किन किन अवस्थाओं में आता है और कैसे वो बूढ़ा हो जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल लिविंग थिंग्स ग्रो, सभी जो चीज़ें हैं जीवित वो बढ़ती हैं। We grow and our size and shapes changes. हम जैसे जैसे बड़े होते हैं हम तो हमारे शरीर में बदलाव आते हैं, हमारा साइज बढ़ जाता है, हमारी शेप भी चेंज हो जाती है। लुक एट this picture, इस पिक्चर में देखिए, it is a small baby. आपको साइड में जो दिख रहा है वो एक स्मॉल बेबी है। This is Ram younger brother, ये राम का छोटा भाई है। He is an old one year old, he is one year old, ये एक साल का है, इसकी उम्र एक साल की है। The baby is small and can not walk yet, baby बहुत छोटा है और अभी चल नहीं सकता है। इस पिक्चर में आपको दिखाया गया है Ram is six year old, Ram छः साल का है। पहले जो लड़का है वो ये राम है, जो पिक्चर के पहले कोने पर है ये राम है, तस्वीर में आपको दिख रहा है जो, ये छः साल का है। Ram is taller than his brother, और अपने भाई से लंबा है। बीच में जो पिक्चर दिख रही है बेटा ये है राम के पापा, और इसके बारे में पढ़ते हैं। दिस इज राम फादर, ये राम के पापा हैं। He is a young man, और ये एक जवान आदमी है। तीसरी जो पिक्चर दिख रही है आपको ये वाली, ये पिक्चर है, इसके बारे में पढ़ते हैं। दिस इज राम्स ग्रैंडफादर, ये राम के ग्रैंडफादर हैं यानी दादाजी। He is an old man, और ये एक बूढ़े व्यक्ति हैं। आपने क्या देखा, एक छोटा बच्चा, फिर एक यंग बच्चा, फिर एक यंग मैन और फिर एक ओल्ड मैन। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है आगे। Let us see the different stages. आप डिफरेंट स्टेजेस को यहाँ पर देख रहे हैं ऑफ Growing Up. बढ़ने के साथ साथ जो स्टेजेस आती है आप यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर आपको देखेगा एक इन्फेंट, एक शिशु, एक छोटा बच्चा जो राम का भाई है। दूसरे नंबर पर है, सेकंड नंबर पे है Ram. This is Ram, a young child. And At number three, this is Ram's father, ये राम के पापा हैं। And this is a young man, ये एक यंग मैन है। फोर्थ नंबर पर है एक ओल्ड मैन जो कि राम के ग्रैंडफादर हैं। यानी आपने देखा पहले शिशु होता है, दूसरे फिर बढ़ने के बाद वो क्या बन जाता है, यंग चाइल्ड बन जाता है, फिर मैन बन जाता है और फिर क्या बन जाता है, एक ओल्ड मैन बन जाता है। चलिए आगे चलते हैं। We are babies when we are born. जब हम छोट जब हम पैदा हुए थे तो हम शिशु थे। A baby grows into a young child. एक बेबी जब बड़ा हो जाता है तो यंग चाइल्ड बन जाता है। यंग चाइल्ड हम किसे बोलते हैं? ए बॉय और ए गर्ल, एक लड़का और एक लड़की बोलने लग जाते हैं उसको। A young child grows into a man और वोमैन। एक यंग चाइल्ड या तो मैन बन जाता है फिर वोमैन बन जाता है। यानी लड़की होगी तो वोमैन बन जाएगी, गर्ल होगी, girl become woman and boy become man after growth. जब वो ग्रो ग्रोथ करते हैं तो बॉयज मैन बन जाते हैं और गर्ल वोमैन बन जाती है। ए मैन और woman grows old to become an old man और एन ओल्ड लेडी। जब एक आदमी या औरत बड़े होते हैं तो या तो फिर बूढ़ा आदमी बन जाता है या फिर बूढ़ी औरत बन जाती है। आप समझ ही गए होंगे आ, कोई भी एजेस क्या होती है। पहले मैं लिख रहा हूँ, पहले इन्फेंट यानी शिशु, बेबी, पहले बेबी बनता है, फिर चाइल्ड में ग्रोथ होती है उसकी, कुछ समय बाद चाइल्ड के बाद क्या बनता है, मैन और वुमेन बनते हैं, फिर क्या बनते हैं, ओल्ड मैन और ओल्ड लेडी बनते हैं। यहाँ पर तीन पिक्चर चिपकानी है आपको। पहली पिक्चर में अपना फोटो लगाइए, फिर पापा का फोटो लगाइए और फिर दादा का फोटो लगाइए। क्या do all of you look the same, क्या सभी आप एक जैसे दिखोगे इस पिक्चर में? आप यहाँ पर तीन पिक्चर लगाई जो आपने, यहाँ पर क्या एक जैसे दिख रहे हो आप? नहीं। एज वी ग्रो ओल्डर, जब हम बड़े हो जाते हैं our body changes, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो हमारे बॉडी में चेंजेस आते रहते हैं। Our legs and arms become longer, हमारे हाथ पांव बड़े हो जाते हैं। We become taller and heavier too, हम लंबे भी हो जाते हैं और हैवियर, हमारा वेट भी बढ़ जाता है, यानी भारी भी हो जाते हैं, भारी हो जाते हैं और हमारा वेट बढ़ने के कारण और लंबे भी हो जाते हैं। We are strong and healthy when we are young. हम यंग होते हैं तब हम स्ट्रोंग और हेल्दी हो जाते हैं, ठीक है ना, हष्ट पुष्ट हो जाते हैं, स्ट्रोंग हो जाते हैं, हमारी मसल स्ट्रोंग हो जाती है, हमारी हेल्थ भी ठीक रहती है। लेकिन जैसे जैसे हम बढ़ेंगे, यंग के बाद क्या आएगा, old. We become weak when we grow old. जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो क्या हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं। एक्टिविटी में आपको दो फोटो लगानी है, यहाँ पर दो फोटो लगानी। एक तो आप जब पैदा हुए थे तब की कोई फ़ोटो है छोटे बच्चे की आपकी, तब आपको यहाँ पर पहले वाले में छोटे बच्चे की फ़ोटो लगानी है, अपने, अपनी छोटे बच्चे की, यानी जब आप छोटे थे तब की। और दूसरे में लगानी है आपकी खुद की photo. Do you look the same, क्या आप एक जैसे दिख रहे हो? यहाँ पर आंसर में क्या लिखोगे, no, no, there is many difference, there is many difference in both picture. यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंस देखने को मिल रहे हैं। पहला डिफरेंस है our legs and arms become longer, हमारी लेग्स और आर्म लॉन्ग हो गई है, ये लिखोगे पहले में। दूसरे में क्या लिखोगे, we become taller and heavier too, we become taller and heavier, हम क्या हो गए हैं, लंबे और हैवी हो गए हैं। इन दोनों पिक्चर में ये है डिफरेंस। चलिए आगे चलते हैं। Draw as many candles on the cake as your age. यहाँ पर एक केक है, यहाँ पर ड्रा करनी है आपको अपनी उम्र इतनी कैंडल। यहाँ पर आप बुक में अपनी उम्र के, जैसे आप पाँच साल के हो तो पाँच कैंडल ड्रा कर लोगे, छः साल के हो तो सिक्स ईयर ओल्ड हो तो सिक्स कैंडल ड्रा करनी है आपको इस केक के ऊपर ही। I am blanks year old, मैं ब्लैंक्स ईयर ओल्ड हूँ, मैं इतने साल का हूँ। यहाँ पर ब्लैंक्स में आपको अपनी उम्र लिखनी है, लिख लेना और मुझे भी बताना आप कितने कितने साल के हो गए हैं। All of us change with age, हम सभी एज के साथ चेंज होते रहते हैं। Like us plant and animals also grow and change. Plant भी हमारी तरह ही, प्लांट और एनिमल भी हमारी तरह ही बढ़ते हैं और उनमें भी चेंज आते हैं। चलिए प्लांट्स को देखते हैं क्या चेंज आते हैं या नहीं। This is a cycle of a plant. In this picture you see a seed, seedling and plant. इस पिक्चर में आप तीन पिक्चर देख रहे हो, एक सीड की, एक बीज की है, एक सीडलिंग एक नन्हे पैदा होने वाले पेड़ की है, और एक क्या है, प्लांट की है। यानी एक नन्हा प्लांट जो होता है उसको हम सीडलिंग बोलते हैं। यानी कोई बीज जब थोड़ा सा फटता है, यानी कोई बीज जब स्प्राउट निकालता है अपने, तो एक स्प्राउट ऊपर चल चला जाता है, कुछ स्प्राउट नीचे चले जाते हैं। नीचे जाने के बाद वो रूट बनाते हैं, जैसा आप प्लांट में देख रहे हो नीचे रूट गई हुई है और ऊपर क्या गया हुआ है, जो ऊपर वाली जो स्प्राउट है बेटा वो बन जाती है स्टेम और जो लीव्स है पत्ते इनमें कन्वर्ट हो जाती है बाद में। यानी क्या हुआ, टाइम के अनुसार यहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिला, प्लांट में भी बदलाव देखने के लिए मिले। There are also changes in plant. ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं आगे, क्या एनिमल्स में भी ऐसा होता है देखते हैं। Life cycle of a cat. अब आपको कैट का लाइफ साइकिल दिखा रखा है। This is a kitten, यहाँ पर एक क्या है, कीटन है, and this is a cat. ये कीटन बड़ा होने के बाद क्या बन जाएगा, तो ये एक कैट बन जाएगा। जैसे हम छोटे बच्चे होते हैं, बेबी होते हैं, फिर हम यंग बॉय बन जाते हैं या गर्ल बन जाते हैं, फिर हम मैन या वुमेन बन जाते हैं। ऐसे ही कैट, प्लांट, सभी चीज़ें जो बढ़ने वाली होती है, ग्रो होने के साथ साथ उनके साइज़ में चेंजेज आते हैं और उनके साइज़ में और बनावट में चेंजेज आते हैं। चलिए सम एनिमल्स लाइक, यहाँ पर देखते हैं, some animals like horses and cows give birth to babies. Horse, cows क्या करते हैं, बेबीज को बर्थ देते हैं। बहुत चीज़ें हैं, जैसे डॉग भी बेबी को बर्थ देता है। Like, like human being, some animals like frogs and almost all birds lay eggs. क्या होता है, आ, कुत्ते होते हैं, बिल्लियाँ होती है, गायें, जानवर जितने भी है, कुछ एनिमल क्या करते हैं बेटा, बच्चे पैदा करते हैं। जैसे ह्यूमन बीइंग करते हैं बच्चे पैदा, वैसे ही फ्रॉग्स और कुछ एनिमल्स जैसे उनमें हो गए बर्ड्स, बर्ड्स हो गए, फ्रॉग्स हो गए, और ये करते हैं ले एग्स, ये देते हैं अंडे। और अंडे क्या हो जाते हैं, कुछ दिन के बाद हैच हो जाते हैं। हैच होने के बाद ये क्या बन जाते हैं, वापिस छोटे बच्चे बन जाते हैं। फिर बच्चे से क्या बन जाते हैं, वापिस धीरे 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 फ्रॉग बन जाते हैं। चलिए इस लेसन में हम इतना ही पढ़ते हैं। आपको एक्सरसाइज, इसकी एक्सरसाइज है ये आपको करनी है। यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिख रही है, इस पिक्चर में पहले नंबर पर क्या आएगा, देखिए पहले नंबर पर कौन सी बेबी आएगी, ये छोटे वाली बेबी आएगी। दूसरे नंबर पर क्या आएगा, यंग गर्ल आएगा, यंग चाइल्ड आएगा ये लड़की।
जो दादी के इस साइड में दूसरे नंबर पे आएगी, तीसरे नंबर पर ये इस कोने वाली आएगी, चौथे नंबर पर ये क्या बन जाएगी, एक लेडीज बन जाएगी और पाँचवें नंबर पर ये ओल्ड वुमेन बन जाएगी। चलिए इसी लेसन में हमने ये जाना कि डिफरेंट एजिज होती हैं और एजिज जैसे जैसे हम बढ़ते हैं तो अलग अलग एज में पहुंचते हैं और हमारे शरीर की बनावट वगैरह सब कुछ चेंज होती रहती है और हमारा शरीर धीरे धीरे ओल्ड एज में चला जाता है। यही तक हम पढ़ेंगे आज की वीडियो में। कल फिर मैं हाजिर होऊंगा फिर एक नई वीडियो के साथ, जल्दी ही मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.
Thank you for watching this video. Please like this video and subscribe my channel with press bell icon.